ब्रिस्पेन टेस्ट पर संकट के बादलों के बाद सिद्नी टेस्ट को लेकर एक अच्छी खबर आई है हाल में भारत के पांच खिलाडियों के कोविट पूटकॉल तोलनी की खबर आई थी जिसके बाद अब ये जानकारी मिली है कि भारत का पूरा दल एक साथी सिद्नी के लिए रवाना होगा इस खबर के साथ उन सभी रिपोर्ट्स पर विराम लग गया है जिसमें कहा जा रहा था कि भारत के दल के पांच खिलाडियों को मेलबर्ण में आईसोलेट रहना पड़ेगा जबकि बाकी टीम चार जन्वरी के दिन रवाना हो जाएगी रवाना होंगे प्रोटिकॉल तोड़ने के मामले में भारते टीम पर लग रहे आरोपों की बीच टीम इंडिया के अंदर से एक सूत्र ने कहा कि टीम इसे पूरी तरह से बेबुनियाद आरोप मानती है क्योंकि पूरी टीम ने पिछले दो महीने से सभी नियमों का सक्ती स पालन किया है चार जनवरी के दिन दोनों टीमें सिद्नी पहुच जाएंगी जहांपर वो साथ जनवरी से शुरू होने वाले सिद्नी टेस्स की तयारियों में लग जाएंगी दोनों टीमों को 31 दिसंबर के दिन सिद्नी पहुचना था लेकिन कोरोना वायरस के ताजा मामल किया है उससे उनका आदम विश्वास बड़ा हुआ है सीरीज के तीसरे मैच से पहले रोहिश शर्मा का टीम से जुड़ना उनके लिए एक और अच्छी खबर लेकर आया है आपके लिए खबर लिखिया हमारे साथ ही विपिन ने मेरा नाम है दिव्यांशी देखते रहिए द आदमी पान खाके बकैती न कर पाए और कमपट का मुव में तूटना विलुप्त हो जाए तो ललन टॉप का फुटकर भी यही करने वाला है बड़े बड़े वीडियो के बजाए यहां मिलेगा चिलर वीडियो का फुल डोर खेलकूत सिनेमा नेतागीरी से लेकर देश-द का हर रंग एंकर करेंगे सीधे आपसे बात दिल खोल कर और हां फिर बता दें चिलर हैं चिल गोजय ना समझना पैचानने में गलती भी ना करना क्योंकि हम वही वाले हैं जिसका वादा रहा है मम्मी कसा मिलेगा मारक मजा क्योंकि हम हैं ललन टॉप हम हैं फुटकर ललन ट